Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर 15। तो कह रहा है क्या, 21 cylindrical pillars of the parliament house are to be cleaned if the diameter of each pillar is 0.50, मतलब कि डायमीटर दे दिया है इतना एक पिलर का और height दे दिया है 4 मीटर। तो what will be the cost of cleaning them at the rate of 2.50 rupees, 2.50 rupees per square metre. मतलब कि एक मीटर स्क्वायर के एरिया को क्लीन करने के लिए 2.50 रुपीज़ लग रहा है। और ठीक है, तो बताना है कि कॉस्ट क्या होगा क्लीनिंग करने का। तो क्या करना पड़ेगा, टोटल हमें निकालना पड़ेगा वो एरिया जिसको क्लीन करना है। तो आप ये समझिए, यहाँ पर दिया हुआ है कि pillars of the parliament house, तो पार्लियामेंट के हाउस के जो पिलर्स होते हैं वो बिल्कुल ही सिलेंड्रिकल होते हैं। ओके, आप देखे होंगे किसी वीडियो में तो सिलेंड्रिकल होते हैं, और जब पार्लियामेंट हाउस की बिल्डिंग का जो वो पिलर्स हैं उनका उनको यदि क्लीन करना होगा तो ये बताइए उसका जो टॉप वाला एरिया होगा, जो ये टॉप जैसे होगा, ऐसे मान लीजिए कैसे पिलर है और ये आपका जो टॉप का होगा और ये जो बॉटम का होगा, बॉटम वाला तो ज़मीन पर लगा होगा, है कि नहीं, तो उसके उसका जो एरिया ये वाला तो आप क्लीन करेंगे नहीं, या फिर जो टॉप का ये जो है सीलिंग पे जो लगा होगा, छत के ऊपर जो लगा होगा ऐसे, वो ऊपर वाला तो आप क्लीन करेंगे नहीं। इसका मतलब कि केवल आपको curved surface area को ही क्लीन करना है। ठीक है, ये कॉन्सेप्ट समझिएगा, केवल आपको curved surface area ही क्लीन करना है, इसलिए केवल यहाँ पे निकालेंगे हम curved surface area of 21, 21 cylindrical pillars, और इनके एरिया निकालने के बाद हम निकाल सकते हैं total cost of cleaning. Okay, तो पहले हम यहाँ पर सॉल्व करते हैं सॉल्यूशन। तो पहले एक का निकाल लेते हैं, तो curved surface area of curved surface area of one pillar, one pillar is equal to क्या हो जाएगा, टू पाई आर एच, फार्मूला यही होता है, टू इंटू पाई की वैल्यू है twenty two by seven into R, R की वैल्यू यहाँ पर देखिए डायमीटर दिया हुआ है, इसका डायमीटर दिया हुआ है डी बराबर zero point five zero metre, यहाँ से Radius हो जाएगा क्या, zero point five zero upon two, means divide करेंगे तो मिलेगा जीरो पॉइंट टू फाइव, तो जीरो पॉइंट टू फाइव मीटर, तो यहाँ लिखा देंगे zero point two five into height कितना दिया हुआ है फोर मीटर, सब कुछ हम मीटर में यूज कर रहे हैं याद रहे।
Equal to क्या हो जाएगा, अब देखिए यहाँ पर ट्वेंटी फाइव फोर से कितना होता है, हंड्रेड होता है, तो हंड्रेड होगा तो ये मतलब कि पूरी तरह से ये पूरा मिल करके क्या हो जाएगा, वन हो गया, मतलब ये डेसिमल दो प्लेस पर है तो ये हंड्रेड हो गया, मीन्स दो डेसिमल बढ़ाएंगे तो जीरो जो कैंसिल हो जाएगा, मतलब ये पूरा हंड्रेड वन हो गया, ठीक है। अब यहाँ मल्टीप्लाई कर लीजिए तो ये मिलेगा ट्वेंटी टू टू जा, ट्वेंटी टू टू जा फोर्टी फोर, मीन्स मिल गया फोर्टी फोर अपान सेवन और centimetre square, sorry metre square. हम लोग क्या कर रहे हैं, मीटर में यूज़ कर रहे हैं ना, तो अपान अपान सेवन मीटर स्क्वायर। अब हमें निकालना है ट्वेंटी वन पिलर की एरिया, तो अब निकाल लेंगे। So curved surface area of twenty one such pillars, twenty one such pillars is equal to क्या होगा, ट्वेंटी वन से मल्टीप्लाई कर देंगे जो एक पिलर की एरिया है उसमें, तो ट्वेंटी वन इंटू कर देंगे फोर्टी फोर में मल्टीप्लाई कर देंगे सेवन से, सेवन हो जाए सेवन, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, यहाँ पर हो जाएगा थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री फोर जा ट्वेल्व एंड वन थर्टीन, तो one hundred thirty two metre square. आपकी एरिया जो है निकल चुकी है ये, मतलब ट्वेंटी वन पिलर्स का एरिया हो गया one thirty two metre square. अब हम कॉस्ट निकाल सकते हैं, तो कॉस्ट निकालने के लिए समझिए यहाँ पर क्या बोल रहा है, कह रहा है कि zero point two point five zero rate है, तो लिख देंगे कॉस्ट ऑफ सेंस दिया हुआ है कि cost of cost of cleaning one metre square of area is equal to two point five zero okay rupees. तो यहाँ से निकलेगा it implies cost of cleaning one hundred thirty two metre square of area, ठीक है, क्या हो जाएगा टू पॉइंट फाइव जीरो से मल्टीप्लाई कर देंगे वन हंड्रेड थर्टी टू में, ठीक है, तो ये आ जाएगा टोटल कॉस्ट। तो मल्टीप्लाई करते हैं, तो ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, यहाँ से आएगा ट्वेंटी फाइव टू जा ट्वेंटी फाइव टू जा फिफ्टी, फिफ्टी का जीरो, ट्वेंटी फाइव थ्री जा seventy five and five carry over add कर देंगे तो मिल जाएगा, uh, हो जाएगा सेवेंटी फाइव एट्टी हो जाएगा, एट्टी का zero eight carry over and twenty five and twenty five और twenty five and eight thirty three, तो फाइनली हमारा मिल गया थर्टी थ्री हंड्रेड, और लेकिन एक डेसिमल बढ़ा देंगे यहाँ पर, मतलब दो डेसिमल बढ़ा देंगे तो यहाँ पर बढ़ जाएगा यहाँ पर जीरो, मतलब कि थ्री हंड्रेड थर्टी रुपीज़ आ जाएगा, three hundred and thirty rupees. This is the total cost of cleaning twenty one Parliament House pillars. Okay, thank you so much for watching, bye.